हेलो दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों यहाँ पे और एक भर्ती निकल के आ रहा है। वैकेंसी जो है UPCL Uttarakhand power corporation limited के तरफ से। पूरा जानकारी दूंगा इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है, क्या सिलेबस रहने वाला है, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे रहने वाला है, सैलरी कैसे मिलने वाला है, सारे जानकारी मिलेगा इस वीडियो में। वीडियो को बस एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगेगा ज़रूर एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ये है दोस्तों इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट जो वैकेंसी आया है उत्तराखंड पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड के तरफ से। एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हो U P C L oblique twenty twenty one R E C double T hyphen zero one. ये है इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट। वैकेंसी जो आया है दोस्तों assistant engineer electrical mechanical training, उसके बाद असिस्टेंट इंजीनियर सिविल ट्रेनिंग, उसके बाद account officer, law officer, personnel officer, उसके बाद सीनियर इंडस्ट्रियल इंजीनियर, ये सारे वैकेंसी निकल के आया है दोस्तों। यहाँ पे काफ़ी अच्छा भर्ती रखा गया है। सबसे ज़्यादा जो भर्ती है assistant engineer electrical mechanical training के लिए 72 पोस्ट रखा गया है दोस्तों, 72 पोस्ट है। आ, उसके बाद असिस्टेंट इंजीनियर का जो सिविल के लिए उसके लिए सात पोस्ट रखा गया है। नेक्स्ट जो आ रहा है पर्सनल ऑफिसर, उसके लिए दोस्तों आठ पोस्ट टोटल रखा गया है। नेक्स्ट जो आ रहा है दोस्तों सीनियर इंडस्ट्रियल इंजीनियर, उसके लिए आपको एक पोस्ट रखा गया है। सबसे ज़्यादा जो पोस्ट है दोस्तों वो है आपकी assistant engineer electrical mechanical training के लिए जो सबसे ज़्यादा पोस्ट रखा गया है, 72 पोस्ट है। इसके लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन का चाहिए for assistant engineer electrical mechanical training के लिए should have the obtained bachelor degree in electrical, electronics, uh, mechanical, power engineering या power system engineering से बी बीटेक है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। उसके बाद अगर आप ए एम आई कर रखे हो, ए एम आई ई कर रखे हो तो भी आप इसके लिए दोस्तों एलिजिबल हो। और इसमें गाइस दोस्तों यहाँ पे जो अनरिजर्व एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए 65% आपकी एग्रीगेट रखना चाहिए, आपको 65% मार्क होना चाहिए दोस्तों। 65% मार्क है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। नेक्स्ट दोस्तों सिविल स्टूडेंट के लिए यहाँ पे bachelor degree on civil branch में होना चाहिए, ए एम आई ई कर रखे हो तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो। उसमें भी आपको 65% एग्रीगेट होना चाहिए, जो मार्क परसेंटेज है वो 65% एग्रीगेट होना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस के बात करें तो आप लोगों के लिए पहले जो स्टेज होगा वो रिटन टेस्ट लिया जाएगा। रिटन टेस्ट में थ्री आवर का मिलने वाला है, पार्ट वन एंड पार्ट टू में रहने वाला है। यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाला है, वन फोर्थ में आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगा। रिटन टेस्ट के बाद आपकी इंटरव्यू लिया जाएगा और जो रिटन का वेटेज है वो 88% वेटेज है रिटन टेस्ट के लिए, और इंटरव्यू के लिए यहाँ पे बारह बारह परसेंट आपकी वेटेज रहने वाला है। रिटन टेस्ट सबसे वेटेज ज़्यादा है। और दोस्तों यहाँ पे जो रिटन टेस्ट होगा वो part one and part two दो पार्ट में रहने वाला है। पार्ट वन में फिफ्टी क्वेश्चन आपकी आने वाला है और पार्ट पार्ट टू में वन ट्वेंटी सिक्स मार्क होने वाला है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एज लिमिट के बात करें तो 42 ईयर तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। जो एज काउंट होगा फर्स्ट जनवरी 2021 तक इसका एज काउंट होने वाला है। इसका जो ऑनलाइन शुरू हो रहा है दोस्तों यहाँ पे 17 मार्च से शुरू करके 16 अप्रैल तक आप अप्लाई कर सकते हो। 16 अप्रैल मतलब आपको एक महीना पूरा दिया जा रहा है अप्लाई करने के लिए। कैसे आपको अप्लाई करना है आप लोग की साइट दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा हूँ। ये है दोस्तों इसका official site test and selection centre. यहाँ पे आप लोग लॉगिन करके अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पहले करना पड़ेगा, उसके बाद कैंडिडेट लॉगिन दिया गया है, कैंडिडेट लॉगिन करके आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर चाहते हो आप लोग मैं अप्लाई करके दिखाऊं तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट जरूर करिए कि आप लोग मेरे को कि मैं एक वीडियो बना दूंगा दोस्तों। तो यही था दोस्तों पूरा डिटेल्स जो आपकी वैकेंसी निकल के आया है उत्तराखंड पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड के तरफ से ये वैकेंसी था दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट करिए। इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स है तो आप हमारे Telegram या Instagram में ज्वाइन होके चैटिंग भी कर सकते हो हमारे साथ। मिलते हैं, बाय बाय, जय हिंद।